सितंबर माह का दूसरा सप्ताह तुला राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी 8 सितंबर से 14 सितंबर तक के तुला राशिफल के बारे में। इन सात दिनों में जो ग्रहों की स्थिति या नक्षत्र है या योग बनेंगे वो किस तरह से आपके इन सात दिनों को इफेक्ट करने वाले हैं। तो जब ये सप्ताह शुरू होगा तो सूर्य अपनी राशि सिंह राशि में होंगे, साथ में उनके बुधदेव भी होंगे, तो बुधादित्य राजयोग का निर्माण रहेगा इस पूरे सप्ताह में। और चंद्रमा की जो शुरुआत है, सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा तुला राशि में गोचर करेंगे, उसके बाद वो राशि बदलते जाएंगे। इसके अलावा जो बुध हैं वो सिंह राशि में है ही, गुरु बृहस्पति वृषभ राशि में विराजमान है, आप ही के राशि के स्वामी की दूसरी राशि में। शुक्र कन्या राशि में विराजमान है जो कि इनकी नीच की राशि होती है, और शनि कुंभ राशि में वक्री अवस्था में विराजमान है, राहु मीन में और केतु कन्या में। तो इस तरह से इस सप्ताह में ग्रहों की स्थिति रहने वाली है। कोई बड़े ग्रह का राशि परिवर्तन तो इस सप्ताह में है नहीं, लेकिन हाँ योग कई बनेंगे, जैसे शुक्रादित्य योग बन गया और साथ में शश नाम का राजयोग भी बना हुआ है। और इस सप्ताह में राधाष्टमी भी रहेगी और इस सप्ताह में एकादशी तिथि भी रहेगी। तो कई तरह के योग जरूर होंगे। और देखिए चंद्रमा तो जब भी राशि बदलते हैं किसी ना किसी ग्रह के साथ युति करेंगे, सवा दो दिन का इनका गोचर का समय है। तो ये समय अवधि या इन सात दिनों में तुला राशि के जातकों के लिए क्या चीजें अच्छी होंगी, क्या चीजें सावधानी पूर्वक होंगी, क्या उपाय कर सकते हैं और कौन कौन से दिन आपके लिए ज्यादा सुटेबल रहेंगे, इनके बारे में जानेंगे। तो तुला राशि की मैं बात कर रही हूं और तुला राशि के लोगों के लिए इस सप्ताह में चीजें जो हैं वो कहीं ना कहीं बेहतरी की तरफ रहेंगी। सबसे पहले अगर मैं आपके हेल्थ की बात करूं तो हेल्थ आपकी अच्छी दिख रही है। आपके पंचम भाव में शनि विराजमान है, आपके हेल्थ के लिए अच्छे योग बना रहे हैं, जिसके चलते आप अपने जीवन के सभी क्षेत्रों पर अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। क्योंकि किसी भी चीज में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए हेल्थ का अच्छा होना बहुत जरूरी है। अगर हेल्थ अच्छी नहीं तो कहीं भी मन नहीं लगेगा। तो हेल्थ अच्छी रहेगी, अपने हर एक चीज पर अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे और साथ ही आपके साहस में भी वृद्धि होगी, आपके अंदर आत्मविश्वास भी देखने को मिलेगा, आत्मविश्वास में भी आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। आप इस वीक में अपने जीवन से जुड़े उन सभी चीजों पर फोकस कर पाएंगे जो अभी आपके सामने चल रही हैं। निर्णयों को भी अच्छे से ले पाएंगे, बड़ी ही सरलता के साथ हर एक डिसीजन आप अच्छे से लेंगे। और ऐसी चीजें जो बड़ा मुश्किल हो रही थी या किसी चीज के बारे में डिसीजन लेना बड़ा मुश्किल हो रहा था, समझ नहीं आ रहा था, यानी पूर्व में अच्छी खासी परेशानी हो रही थी, उन चीजों को आप बेहतर तरीके से कर पाएंगे।
नौकरी करने वाले जो जातक हैं और किसी ऐसे फील्ड से जुड़े हैं जैसे सेल का काम हो गया, मार्केटिंग का फील्ड का काम हो गया, तो ये वीक आपके लिए अपने टारगेट को सही समय पर या समय से पहले पूरा करके देगा। यानी कि आप अपने टारगेट से पहले, अपने समय से पहले ही अपने टारगेट को पूरा कर पाएंगे, सफल कर पाएंगे और उसमें आप अच्छे धन प्राप्त कर पाएंगे, धन कमाने के अच्छे अवसर आपको मिल पाएंगे। और आप ये भी कह सकते हैं कि आप इस वीक में काफी पैसा बना सकते हैं इस तरह के काम करने वाले जातक। तो आमदनी में भी वृद्धि तो सुनिश्चित है कि पैसा कमाया, काम पूरे किए, टारगेट को पूरा किया, तो आपको वृद्धि भी निश्चित रूप से देखने को मिलेगी। आपके लिए इस वीक में आपको अपने भाग्य का साथ भी देखने को मिलेगा। और एक चीज का जरूर ध्यान रखें कि कोई भी मौका जो आपके हाथ में है या कोई भी मौका जो आपके सामने है वो आपके हाथों से ना फिसले, इस चीज का ध्यान रखें, हाथों से फिसलना ना पाए। ये वीक आपके परिवार के सदस्यों के जो स्वास्थ्य है उसका भी आप पूरी तरीके से आप ध्यान रखते हुए दिखाई देंगे, तो उनके लिए भी ये अच्छा रहेगा। आपके परिवार में अगर कोई विवाद चल रहा था तो उन विवादों को भी दूर दूर आप कर पाएंगे। यानी कि अपनी हर एक चीज पर आपका ध्यान रहेगा, हर एक चीज पर आप अपने ध्यान को केंद्रित कर पाएंगे। अपनी आपकी जो शुभ ग्रहों का जो प्रभाव है उससे आपकी जो इच्छा शक्ति है वो बहुत प्रबल रहेगी। आप कहीं बाहर भी जा सकते हैं, कुछ स्वादिष्ट खाना खाना, इस तरह की चीजें भी आपकी रहेंगी, तो काफी अच्छा रहेगा। और आपका करियर के लिए ये समय बहुत अच्छा है। जीवन में नई उपलब्धि हासिल करने के लिए ये समय बहुत अच्छा है, नई कामयाबी पाने के लिए ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि कई ऐसे अवसर आप इस समय हासिल कर सकते हैं जिनकी मदद से करियर में आप अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकें। नौकरी पेशा जातकों के लिए ये वीक बहुत ही खुशियों वाला रहेगा। आपका जो ऑफिस का माहौल है वो काफी अच्छा रहेगा, आपका सामाजिक मेलजोल बढ़ा रहेगा, नए संपर्क आपके बन पाएंगे, आपको लो नए नए लोगों से मिलने का मौका मिलेगा, जिससे फ्यूचर में आपका जो आपका करियर है वो अच्छा आगे चल सके। और आपके कार्य क्षेत्र है जो, वहां आपके काम की भी प्रशंसा होने वाली है। जो आप एक प्रयास करते हैं ना, उसकी प्रशंसा रहेगी, जिसकी वजह से नए अवसर आने की उम्मीदें ज्यादा बनी हुई हैं। आर्थिक मामलों के लिए आपको स्थिरता रहेगी। कोई अगर आपने कर्ज लिया हुआ था तो उस कर्ज को चुकाने में भी आप कहीं ना कहीं इस वीक में कामयाबी हासिल करते हुए दिखाई देंगे कि आप अपने कर्ज को चुका सकें। तो ये जो वीक है तुला राशि के जातकों के लिए, अगर मैं डे बाय डे के बारे में बताऊं तो जो पहला दिन होगा यानी कि 8 और 9 तारीख तक दो दिन की हम बात कर लेते हैं, तो दोनों ही दिन जो है अनुकूल रहने वाले हैं। इसके बाद जो बुधवार तक का समय होगा, आप अपने हर एक रिश्तों पर ध्यान रखेंगे, बड़े मधुर संबंध बनाकर रखेंगे। और गुरुवार से शुक्रवार के बीच का समय बहुत उत्तम रहेगा हर एक कार्यों के लिए, अच्छे रिजल्ट प्राप्त करने के लिए, बाहरी संपर्कों से लाभ मिलेगा, व्यापार करने वाले जातकों के लिए वृद्धि के अवसर मिलेंगे। परिवार के सदस्यों के साथ मनोरंजन के साथ आपका अच्छा समय बीतेगा, नए कामों की योजना बना पाएंगे, अपने हर एक पारिवारिक दायित्व की पूर्ति कर पाएंगे और साथ ही समय का सदुपयोग भी करेंगे। अब बात आ जाती है शनिवार और रविवार की, तो इस इन दोनों दिनों में क्या रहेगा, परिवार में बड़ों के स्वास्थ्य का इन दो दिनों में ध्यान रखें। शनिवार रविवार के दिन उनके हेल्थ इश्यू कुछ हो सकता है और साथ ही इन दो दिनों में आपको किसी भी तरह के वाद विवाद से बचना होगा, क्योंकि समय थोड़ा सा प्रतिकूल हो सकता है। तो वाद विवाद की स्थिति से आपको दूरी बनाकर रखनी है। अपने हर एक काम को सावधानी पूर्वक और धैर्य से करके सोच समझ के पूरा करना है। जल्दबाजी में करेंगे तो नुकसान हो जाएगा, जल्दबाजी में नहीं करना है। अगर मन में किसी चीज को लेकर दुविधा चल रही है जो कि रहेगी, तो माँ दुर्गा का नाम लें, आराधना करें, लाभकारी रहेगा और साथ ही मन की जो दुविधा है वो दूर होगी। अब स्टूडेंट्स की बात करते हैं, तो जो इस राशि के स्टूडेंट हैं उनको अपनी मेहनत करते रहनी होगी, क्योंकि जब आप अच्छी मेहनत करेंगे तभी तो आप अपनी क्षमताओं को पहचानेंगे और अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे पाएंगे। तो अपनी संगत को सुधारने का प्रयास करें। अगर आपकी संगत आपको पता है कि बुरी चल रही है, यानी खराब संगत में आप बैठने लगे हैं, तो आप ध्यान नहीं दे रहे हैं तो उस पर ध्यान देना शुरू करें। अपने आप को संगत से दूर रखें, क्योंकि ये समय आपके भविष्य को बनाने का है। अपने काम से काम रखने की कोशिश करते रहें और अगर कोई परीक्षा है तो परीक्षा के लिए खुद को तैयार करने में संलग्न रहें। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसकी तरफ ज्यादा ध्यान दें, बेकार की चीजों को अवॉइड करना शुरू करें, तभी जाकर आप अपनी हेल्थ को अच्छा रख पाएंगे। तो छोटी-छोटी चीजें होती हैं, लेकिन इन चीजों पर अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो ये बड़े नुकसान का कारण भी बन जाती हैं, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना होगा। अगर आप कोई स्मोकिंग वगैरह करते हैं तो उसको आपको दूरी बनाकर रखनी होगी, उससे आप दूर रहेंगे तो अच्छा होगा। और यहाँ देखिए कुछ ऐसी चीजें भी इस सप्ताह में आपके लिए दिखाई दे रही हैं कि परिवार में कोई नए सदस्य की एंट्री हो सकती है, आ, संतान प्राप्ति का योग बना हुआ है और संतान प्राप्ति का योग है तो घर में खुशहाली भी आएगी। और साथ में कुछ ऐसी है कि अगर आपका कोई मुकदमा चल रहा था, कोई पुराना मुकदमा चल रहा था, तो वहां समझौते की गुंजाइशें दिख रही हैं। कई वर्षों से जिनके कोर्ट में मुकदमा चल रहा था, तो कहीं ना कहीं समझौते की बातें शुरू हो सकती हैं, तो उसके लिए भी अच्छा दिन रहेगा। तो कुल मिलाकर दिन अच्छे हैं। उपाय की बात कर लेते हैं, क्या उपाय करें। उपाय के तौर पर तुला राशि के जातकों को माँ दुर्गा की आराधना करना बहुत अच्छा रहेगा। माँ दुर्गा की आराधना करें और माँ लक्ष्मी की भी आराधना आप करें, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी की जो माँ लक्ष्मी है उनके उपासक हैं, तो उनकी भी आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।